Class 9th और Class 10th के इतने सारे स्टूडेंट्स के मैं आज तक इंटरव्यू ले चुका हूं और उनसे मैंने उनकी सीक्रेट बुक्स के बारे में पूछा तो तुम जानकर शॉक हो जाओगे कि 90% स्टूडेंट्स सेम बुक्स को फॉलो करते थे। हाँ, मतलब आज मैं उन सारी बुक्स के नाम तुम्हारे लिए लेकर आया हूं। अगर तुमने इन बुक्स को फॉलो कर लिया ना तो इसके बाद तो तुम्हें किसी किताब से पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। केवल इन बुक्स से पढ़ो और 95 या फिर 98 आराम से लेकर आ सकते हो। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम है प्रशांत। यार पता है तुम्हें सबसे बड़ी मिस्टेक आज के समय पर तुम क्या कर रहे हो? सबसे बड़ी मिस्टेक तुम कर रहे हो अलग अलग किताबों को फॉलो करना। कितनी बार ऐसा हुआ है कि तुम पहला चैप्टर इस बुक से पढ़ते हो, दूसरा इधर से पढ़ते हो, तीसरा इधर से पढ़ते हो। जब ये साल स्टार्ट हुआ था, जब ये सेशन स्टार्ट हुआ था, तुमने कितनी सारी बुक्स खरीदी थी, RD Sharma, RS Aggrawal, S Chand, कितनी किताबें। और आज के समय पे सच्चाई से बताना कितनी किताबों से तुम सच में पढ़ रहे हो? बहुत कम से। ये रियलिटी है। ये 99% स्टूडेंट्स करते हैं। और इसी की रिसर्च के लिए मैंने बहुत सारे टॉपर से बात करी थी कि यार तुम बताओ कि तुम जब Class 9th में थे, Class 10th में थे, तुमने कितनी किताबों को फॉलो करा? तो तुम जानकर शॉक हो जाओगे कि मुझे टॉपर्स ने बताया हमने ज्यादा किताबों को फॉलो ही नहीं करा। उन्होंने बस थोड़ी सी किताबें ली और उन्हीं किताबों को बार बार पढ़ा, बार बार रिवाइज करा, और जिस वजह से वो आज के समय पर टॉपर बन पाए थे। और उन्हीं सभी किताबों को आज मैं लेकर आ गया हूं और मैं गारंटी से बोलता हूं जो मैं बुक्स बता रहा हूं उससे बाहर आपका ज्यादा पेपर आएगा नहीं। उन बुक्स को आप केवल पढ़िएगा, जो आपने इतनी सारी बुक्स ले रखी हैं उन पर टाइम वेस्ट मत करो, क्योंकि तुम्हें पता है एग्जाम कितना पास है, एग्जाम ऑलमोस्ट आ चुका है, 10th वालों के तो प्री बोर्ड आने वाले हैं कुछ समय में, तुम्हें पता है। तो इतने अपना समय खराब मत करो, जितनी बुक्स बता रहा हूं केवल उतनी बुक्स को फॉलो करना है। उससे पहले बता देता हूं कि ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है किसी भी ब्रांड के थ्रू, और यहां पर बस मैं रियलिटी बताने वाला हूं कि ये वाली बुक अच्छी है, ये वाली बुक बेकार है, बस रियलिटी। किसी भी ब्रांड ने स्पॉन्सर नहीं करा है, रियलिटी बता देता हूं। देखो सबसे पहले मैंने क्या करा है ना, एक स्टूडेंट को दो कैटेगरी में डिवाइड कर लिया है। एक वो स्टूडेंट है जिसने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, जिसने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा, और एक दूसरा वो स्टूडेंट है जिसने अच्छी खासी पढ़ाई अभी तक करी है। इन दो कैटेगरी में मैंने स्टूडेंट्स को इसलिए डिवाइड करा क्योंकि इन दोनों के लिए बुक्स अलग अलग होती हैं। हाँ, अगर तुमने अभी तक पढ़ाई नहीं करी है और एग्जाम आने वाले हैं दो महीने तीन महीने में, तो फिर तुम वो मोटी किताबें नहीं पढ़ सकते, तुम्हें वो शॉर्ट वाली किताबें पढ़नी पड़ेंगी। अभी बताऊंगा डिटेल में, बट तुम खुद को डिवाइड कर लो, क्या तुम इधर आते हो या फिर इधर आते हो, वो तुम्हें खुद को पता होगा तुमने आज तक पढ़ाई करी है या फिर नहीं करी है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। आगे चलते हैं। Science, SST, English, maths, सारी बुक्स आपको दिखाऊंगा कौन कौन सी बुक्स इंपॉर्टेंट है, बट उससे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूं। देखो यार, एक बहुत बड़ी सच्चाई है, ये सच्चाई शायद तुम्हें लोग ना बताए, बट मैं तुम्हारा अपना Prashant bhaiya हूं तो मैं तो बताऊंगा ही। देखो, अगर तुम्हें किसी भी सब्जेक्ट के अंदर 80% मार्क्स लाने हैं तो वो डायरेक्टली तुम्हारी NCERT से आता है। मतलब चाहे तुम सीबीएसई बोर्ड के हो, एसएससी बोर्ड के हो, यूपीआई बोर्ड के हो, किसी भी बोर्ड के हो, अगर तुम NCERT पढ़ते हो ना जो तुम्हारे स्कूल के अंदर किताब फॉलो होती है उसको पढ़ते हो ना, तो 80% मार्क्स तो तुम वहां से ला सकते हो इजीली, क्योंकि पेपर 80% एनसीईआरटी से ही बनता है, ये बहुत बड़ी रियलिटी है। और 20% जो पेपर होता है वो बाहर से आता है, क्योंकि एनसीईआरटी में वो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन नहीं होते, असर्शन रीजनिंग नहीं होती, तो उसके लिए आपको जरूर रेफरेंस बुक की जरूरत पड़ने वाली है। ठीक है, तो हम सब्जेक्ट वाइज स्टार्ट करते हैं, और Class 9th के लिए भी है, Class 10th के लिए भी है, बहुत ध्यान से सुनते रहना, सब्जेक्ट वाइज बता रहा हूं। सबसे पहला सब्जेक्ट है हमारा प्यारा Science. Science बहुत प्यारा सब्जेक्ट है, मैं आपको पढ़ाता भी हूं। तो देखो यार, Science की पहली मैंडेटरी किताब जो आपको लेनी ही लेनी है वो है एनसीईआरटी। चाहे आप 9th में हो या फिर आप 10th में हो, एनसीईआरटी को आप स्किप नहीं कर सकते। अगर आप Class 10th के स्टूडेंट हो, एनसीईआरटी आप रीड नहीं कर पाते तो मेरे लेक्चर देख लेना, एनसीईआरटी मैंने कवर कर रखी है। बट एनसीईआरटी के जो एग्जाम्पल क्वेश्चन होते हैं वो आपको करने ही पड़ेंगे। उसके बाद एक आपको क्वेश्चन बैंक चाहिए ही चाहिए, चाहे किसी भी ब्रांड की क्वेश्चन बैंक आप उठाना। इन सारी बुक की ना मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, ताकि आपके लिए आसानी हो जाए। आप किसी भी ब्रांड की क्वेश्चन बैंक उठा सकते हो, चाहे वो ओसवाल हो, एडुकार्ट हो या फिर कोई भी हो, फर्क नहीं पड़ता। बट क्योंकि आज के समय पर आपके पास समय कम है, तो ये जो मेरी खुद की किताब है मैं आपको ये सजेस्ट कर देता हूं, और ये मेरी खुद की किताब है इसलिए मैं ऐसे सजेस्ट कर रहा हूं, ऐसा नहीं है, मैं बस रियलिटी से सजेस्ट कर रहा हूं, क्योंकि आपके पास समय कम है और आप Class 10th के स्टूडेंट हो, आपके प्री बोर्ड भी स्टार्ट होने वाले हैं कुछ समय में। तो इस किताब के अंदर हमने क्या करा है ना, जितने भी क्वेश्चंस होते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वो डाल दें, चाहे वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर हो या फिर आपके कॉम्पिटेंसी बेस्ड हो। तो आपको वो इतने मोटे क्वेश्चन बैंक लेने की जरूरत नहीं है, आप इसको लेना, लिंक मैं दूंगा डिस्क्रिप्शन में। बट अगर आपने कोई क्वेश्चन बैंक ऑलरेडी ले रखा है कोई दिक्कत नहीं है, उससे पढ़ लेना। उसके अलावा एक ये Class 9th के लिए ऑल इन वन एक बुक आती है, आपको पता ही होगा अरिहंत की, वो आप ले सकते हो अगर आप Class 9th के अंदर हो। देखो Class 9th के अंदर ना हर एक बच्चा एनसीईआरटी नहीं पढ़ता। अगर आप Class 10th के स्टूडेंट हो तो आपके लिए तो एनसीईआरटी बहुत इंपॉर्टेंट है, बट Class 9th का स्टूडेंट एनसीईआरटी नहीं पढ़ता, तो उसके लिए मैं सजेस्ट कर रहा हूं ऑल इन वन, क्योंकि इसके अंदर थ्योरी भी होती है। तो Class 9th का बच्चा केवल एक किताब ले सकता है ऑल इन वन, उससे आप थ्योरी करो, क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, आपका काम वही बन जाएगा, उतना ही आपके लिए इनफ है। तो आई होप कि Science के लिए आपको पता चल गया होगा। बुक की लिंक मैं दूंगा डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप मान लेना कमेंट्स में मैं पिन कर दूंगा, देख लेना, ठीक है। उसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा बुक्स बता देता हूं जो आप ले सकते हो। अब ध्यान से सुनना, मैंडेटरी बुक्स जो है वो तो सबके लिए, वो तो सबको लेनी ही लेनी है, चाहे उसने अभी तक पढ़ाई करी है नहीं करी है, फर्क नहीं पड़ता। बट ये एक्स्ट्रा बुक्स जो है ना वो मैं बताता हूँ किसको लेनी है किसको नहीं लेनी। पहली एक्स्ट्रा बुक है अपनी Lakhmir Singh की, जो अपनी किताबें आती हैं Class 9th और Class 10th दोनों के लिए। क्या आपको पता होगा Lakhmir Singh बुक्स जो अपनी आती हैं बहुत अच्छी किताबें हैं, बहुत एडवांस लेवल की किताबें होती हैं। अगर आपको Science लेनी है क्लास 11th के अंदर तो आपके लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये बुक वही बच्चा ले जो अभी तक Science में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था। अगर तुमने Science अभी तक पढ़नी भी शुरू नहीं करी है, ढंग से पढ़ाई भी नहीं करी है, तो इन बुक्स को मत ले लेना, ठीक है। पूरे पूरे तुम्हारे पास चार महीने बचे हैं, चार महीने में ये किताबें तुमसे खत्म भी नहीं हो पाएंगी। वही बच्चा ले जिसने अभी तक Science की बहुत अच्छी तैयारी करी है, क्वेश्चन बैंक वगैरह कर लिया, उसके बाद इन बुक्स पे आना, ठीक है। उसके साथ साथ एक मैंडेटरी किताब होगी Class 10th वालों के लिए जो कि है सैंपल पेपर।
Class 9th वालों को कोई सैंपल पेपर लेने की आवश्यकता नहीं है, जरूरत नहीं है। अगर कोई बोलता है तो बोलना भाई Prashant bhaiya ने मना किया, सैंपल पेपर लेने की कोई जरूरत नहीं है, तुम्हें नहीं लेना है। Class 10th वालों के लिए इंपॉर्टेंट है, बट याद रखना न्यू पैटर्न वाला ही सैंपल पेपर लेना। अगर तुम सीबीएसई के स्टूडेंट हो तो अभी लॉन्च नहीं हुआ है, जब लॉन्च होगा अलग अलग ब्रांड्स का तो मैं तुम्हें बता दूंगा, ठीक है। आई होप यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा Science के लिए कौन सी किताबें आपके लिए जरूरी है। आगे बढ़ते हैं हम एसएसटी के ऊपर। अब देखो एक रियलिटी बता देता हूं, ये Class 10th के लिए मैं बता रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनना। एनसीईआरटी से 90% पेपर उठ के आता है एसएसटी का, हाँ डायरेक्टली। आपकी वो जो चार एनसीईआरटी की पतली पतली किताबें हैं ना, उसमें से आपका डायरेक्टली पेपर उठ के आएगा 90%। बट बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि भैया हम एनसीईआरटी पढ़ नहीं पाते एसएसटी की, तो करना क्या है? देखो आप किसी और के नोट्स को भी फॉलो कर सकते हो, अगर आप ये नहीं कर पाते तो आप किसी और के नोट्स फॉलो कर लेना, ठीक है। ये Class 10th के लिए बता रहा हूं। और उसके साथ साथ जैसे मैंने आपको बताया, एक क्वेश्चन बैंक की किताब तो आपके पास होनी ही चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन प्रैक्टिस करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे एसएसटी हो, चाहे Science हो, चाहे मैथ हो, फर्क नहीं पड़ता, एक क्वेश्चन बैंक होनी चाहिए। तो इसके लिए भी जो हमारा जो बुक हमने लॉन्च करी है वन शॉट Social Science, वो मैं आपको रिकमेंड कर देता हूं। बाकी अगर आपके पास कोई और बुक है फर्क नहीं पड़ता, बट ये वाली जो बुक है ये दिगराज सर ने लिखी है, इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूं, जो कि बहुत अच्छे टीचर है एसएसटी के, इसलिए मैं आपको इसको रिकमेंड कर देता हूं। आगे बढ़ते हैं, Class 9th के लिए एसएसटी की कौन सी किताबों की जरूरत है, तो ध्यान से सुनना। आपके लिए इन दोनों में से आप कोई भी किताब ले सकते हो, या तो आप ऑल इन वन ले लो एसएसटी की, या फिर आप क्या करो ना, आप ये वाली ले लो Evergreen, Evergreen एसएसटी की। इन दोनों में से आप कोई भी किताब ले सकते हो। क्यों? क्योंकि इन दोनों किताबों के अंदर अच्छी थ्योरी होती है और अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, तो इन दोनों में से आप कोई भी उठा लेना। अब मैंने ये इसलिए बताया है क्योंकि Class 9th के अंदर क्वेश्चन बैंक, सिर्फ जो क्वेश्चन बैंक होते हैं वो इनफ नहीं होते, आपको थ्योरी वाली बुक्स भी लेनी होती है, क्योंकि हम Class 9th के अंदर उतने सीरियस नहीं होते। Class 10th के अंदर तो हम बहुत सीरियस होते हैं, एनसीईआरटी भी पढ़ रहे होते हैं, पर Class 9th के अंदर रियलिटी ये है कोई स्टूडेंट एनसीईआरटी पढ़ता ही नहीं है। अगर तुम पढ़ रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, बट इन दोनों में से कोई भी बुक ले लेना, लिंक मैं दूंगा डिस्क्रिप्शन में। आगे बढ़ते हैं, अगली चीज क्या है, Maths के लिए कौन सी मैंडेटरी किताबें हैं, तो बहुत ध्यान से सुनना। पहली बुक है एनसीईआरटी, जैसा कि मैं बार बार बोल रहा हूं, एनसीईआरटी के Maths के एग्जाम्पल क्वेश्चन और एक्सरसाइज क्वेश्चन तुम्हें सॉल्व करने आने चाहिए। और एक चीज मैं बहुत क्लियरली बोल रहा हूं मैथ के लिए, देखो तुम कोई भी बुक लगाओ बट सबसे पहले एटलीस्ट दो बार तुमने Maths के एक्सरसाइज क्वेश्चन को सॉल्व करा होना चाहिए। अगर तुमने मैथ के अभी तक एक्सरसाइज क्वेश्चन नहीं करे एनसीईआरटी के तो फिर कोई फायदा नहीं है। क्यों? क्योंकि बोर्ड एग्जाम का अगर तुम Class 10th का पेपर दोगे, बोर्ड एग्जाम के समय पर तुम्हारे पास टाइम ही नहीं होगा, टाइम ही नहीं होगा। अगर कोई नया सवाल दिखा तो तुमसे सॉल्व नहीं हो पाएगा उस समय पर। इसलिए जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा अच्छी चीज है। उसके साथ साथ एक क्वेश्चन बैंक तुम्हें लेना है, किसी का भी क्वेश्चन बैंक ले सकते हो, चाहे वो ओसवाल हो, एडुकार्ट हो, किसी का भी लो, अगर आपके पास है ऑलरेडी बेस्ट है। बट ये जो वन शॉट किताबें हैं जो हमने लॉन्च करी हैं, इसको मैं इसलिए रिकमेंड कर रहा हूं क्योंकि एक तो ये सस्ती है, ये पतली है और इसमें वही क्वेश्चन है जो कि आपके बोर्ड के अंदर आएंगे। बट हाँ, ये सीबीएसई के लिए है, अगर आप आईसीएसई के स्टूडेंट हो तो आप कोई भी ब्रांड ले लेना, ओसवाल गुरुकुल नाम से आता है आईसीएसई का, तो आप वो वाली बुक ले सकते हो।
जो आपके लिए बेस्ट हो, बट एक क्वेश्चन बैंक जरूर ले लेना। उसके अलावा क्या बता रहा हूँ, Class 9th के लिए मैथ की कौन सी किताबें इंपॉर्टेंट है, तो एनसीईआरटी तो इंपॉर्टेंट है। देखो मैंने एसएसटी में बोला था एनसीईआरटी मत पढ़ना Class 9th के स्टूडेंट, बट मैथ के लिए तुम्हें एनसीईआरटी सॉल्व करनी ही पड़ेगी। उसके साथ साथ एक बुक आती है ऑल इन वन, या तो तुम ऑल इन वन ले लो, या तो तुम गोल्डन ले लो, या तो तुम एडुकार्ट की कोई बुक ले लो, तीनों में से कोई भी ब्रांड ले लेना, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा। अगर तुम्हारे पास ऑलरेडी है वेल एंड गुड है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्या है हमारा, रेफरेंस बुक। Maths के लिए भैया रेफरेंस बुक भी लेनी होती है क्या? हाँ लेनी होती है। RD Sharma, RS Aggrawal, सबसे बड़ा डाउट भैया ये किताबें ले या नहीं ले। देख अगर तेरी पढ़ाई अभी तक अच्छी नहीं हुई है, तेरे पेपर में तीन चार दो एक महीने हैं, मत ले लेना गलती से भी। क्यों? इतनी मोटी किताबें हैं, सॉल्व करने बैठेगा जिंदगी निकल जाएगी, सॉल्व नहीं हो पाएगी। ये किताब पता है कौन लोग करते हैं, जो कि साल की स्टार्टिंग से पढ़ना स्टार्ट करते हैं। वो जो महीना होता है ना अप्रैल का, जो बच्चे अप्रैल से पढ़ना स्टार्ट करते हैं ना, वो करते हैं RD Sharma, RS Aggrawal solve. क्योंकि पिछले साल मैं एक टॉपर का इंटरव्यू ले रहा था, उसने साफ बोला था भैया मैंने RD Sharma मेरी समर वेकेशंस के अंदर ही खत्म कर दी। हाँ तो RD Sharma बेटा वो लोग करते हैं, बात को समझो। तो जो अगर आप स्टार्टिंग से पढ़ाई कर रहे थे वेल एंड गुड है, बट अगर अब पढ़ाई कर रहे हो प्लीज इन बुक्स में मत आना, वरना तुम बहुत समय अपना खराब कर दोगे। उसके बाद बात करते हैं इंग्लिश की मैंडेटरी किताबों के बारे में। तो देखो इंग्लिश के अंदर ना आपके जो क्लास नोट्स है ना वो इनफ होते हैं, क्लास नोट्स आपके इनफ होते हैं, चाहे आप 9th को चाहे 10th के हो, class notes are more than enough. उसके साथ साथ अगर आप एनसीईआरटी जो है ना आपकी, उसके आप क्वेश्चंस वगैरह थोड़े बहुत देखोगे, आपके टीचर जैसे आपको आंसर्स लिखवाते होंगे, आप उसको ध्यान से सुनोगे ना तो आपको समझ आ जाएगा। बट उसके साथ साथ एक बुक मैं आपको रिकमेंड कर देता हूं जो कि है, या तो आप ऑल इन वन ले लेना या फिर जो हमारी वन शॉट आती है इंग्लिश की आप वो ले लेना। ये बुक मैं इसलिए रिकमेंड कर रहा हूं क्योंकि इंग्लिश में एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि है क्वेश्चन और राइटिंग प्रैक्टिस। होता क्या है ना, हमें थ्योरी तो पता होती है, हमें आंसर तो पता होता है, बट हमें लिखना नहीं आता। लिखना हमें इसलिए नहीं आता क्योंकि हमने आंसर्स को ध्यान से पढ़ा ही नहीं होता। तो अगर आपके पास कोई बुक होगी ना अच्छी सी, तो वहां से आप आंसर्स को देख सकते हो इंग्लिश के, और आप समझ सकते हो कि आंसर्स को लिखना कैसे होता है। तो कोई भी आप एक क्वेश्चन बैंक ले लेना इंग्लिश के लिए, क्योंकि आपको एक राइटिंग प्रैक्टिस हो जाएगी। बट एक चीज याद रखना, इंग्लिश के लिए राइटिंग प्रैक्टिस मस्ट है। जितने ज्यादा आंसर्स को लिख लिख के प्रैक्टिस करोगे उतने ज्यादा नंबर आने वाले हैं। क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो कि इंग्लिश में लास्ट में, क्योंकि वो इंग्लिश ढंग से पढ़ के नहीं जाते, राइटिंग प्रैक्टिस करते नहीं है और इंग्लिश में उनके नंबर कम रह जाते हैं। तो याद रखना इंग्लिश को ज्यादा नेग्लेक्ट मत करो, ठीक है। आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। और Class 9th के लिए मैं बता देता हूं, सबसे पहले क्लास नोट्स आपके लिए इनफ है इंग्लिश के लिए, और एक किताब आती है Full Marks, वो आपके लिए इनफ है, ठीक है। ये दो बुक्स आप ले सकते हो, लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अब बात करते हैं हिंदी। हिंदी हो गया, संस्कृत हो गया, या फिर आपका जो भी एक एक्स्ट्रा सब्जेक्ट है उसके लिए भी देखो सबसे पहले तो क्लास नोट्स इनफ होते हैं, ध्यान रखना क्लास नोट्स इनफ होते हैं, और आपको राइटिंग प्रैक्टिस करते रहनी है, जैसे कि मैंने आपको इंग्लिश के बारे में बताया। अगर इतना करोगे ना, इतना अगर तुम कर लेते हो तुम्हारे लिए इनफ है। हिंदी, संस्कृत, कोई भी सब्जेक्ट है वो पार हो जाएगा इतना करने से। बट फिर भी अगर आप Class 10th के अंदर हो, आप बोर्ड देने वाले हो, तो आप पे थोड़ा प्रेशर होगा, तो हाँ आप एक किताब ले सकते हो, Full Marks की आती है हिंदी की, अगर लेनी है तो ये मैंडेटरी तो नहीं बोलूंगा मैं, क्योंकि आपकी इच्छा है, आप लेना चाहो ले सकते हो, बाकी जरूरत इतनी नहीं पड़ती। अगर आप यहाँ पे भी ध्यान दोगे ना, हिंदी इंग्लिश में अगर आप स्कूल पे ध्यान दोगे ना, आपको एक्स्ट्रा बुक लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अगर ले रखी है वेल एंड गुड है, बट मैंडेटरी नहीं है। अगर हिंदी बिल्कुल ही समझ नहीं आती तो फिर हाँ जरूर इस किताब को आप ले सकते हैं। तो आई होप कि तुम्हें समझ आ गया होगा, साइंस के लिए, एसएसटी के लिए, इंग्लिश के लिए, मैथ्स के लिए और हिंदी के लिए पांचों सब्जेक्ट कवर कर दिए हैं। इन किताबों से कोई बुक आपको बाहर पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये सारी बुक्स आपके टॉपर रिकमेंड करते हैं यार, ये सारी बुक्स आपके टॉपर रिकमेंड करते हैं। तो इस चीज को मत भूलना कि ये सारी बुक्स इंपॉर्टेंट है, इससे बाहर आपको नहीं पढ़ना है। चाहे फिर अभी क्या होगा ना, जैसे जैसे आपके एग्जाम नजदीक आते जाएंगे ना, तो बहुत सारे बच्चे आकर कहेंगे कि अरे तेरे पास ये वाली बुक है, मेरे पास तो ये वाली बुक है, तो फिर तुम टेंशन में आ जाओगे, यार मैंने तो इस बुक से पढ़ाई नहीं करी यार मैं क्या करूंगा। टेंशन मत लो, टेंशन मत लो। आपको मैंने बता दिया ना, NCERT question bank, NCERT question bank, इतना करोगे इनफ है। कोई बच्चा आकर बोले यार तूने RD Sharma नहीं करी, 98 नहीं ला पाएगा, उसको बोल छोड़ भाई, मैं इतना करूंगा, मैं इतने में भी लाकर दिखा दूंगा, ठीक है। तो कॉन्फिडेंस रखना है खुद पे, जितना बता रहा हूं उतना करना, सच्चाई से करना। और एक चीज याद रखना, टॉपर कभी भी 100 किताबों को नहीं करते, टॉपर एक किताब को 100 बार पढ़ते हैं। मतलब आप एक बुक लोगे उसको बार बार रिवाइज करोगे। एसएसटी हो गया, साइंस हो गया, इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, रिवीजन, मैथ्स के लिए क्वेश्चन प्रैक्टिस बार बार करना है। इतना करोगे कोई रोक नहीं पाएगा तुम्हें, कोई रोक नहीं सकता। तो फिर Class 9th और Class 10th वाले तैयार होना अपने एग्जाम को फोड़ने के लिए, तो लिख दो कमेंट में भैया ठीक है एग्जाम फोड़ेंगे, लिख देना कमेंट्स में एग्जाम फोड़ेंगे।